Everyone, welcome to digital GK classes. तो bpsc के चेयरमैन अतुल अतुल प्रसाद जी का ट्वीट आया था, आप जानते ही हैं कि sample OMR sheet of TRE are available on the BPSC website. TRE का जो है ओएमआर सीट का सैंपल हम लोगों ने अपलोड कर दिया है। Candidates are advise to go through their relevant sheets carefully and practice accordingly. मतलब इन्होंने बता दिया है कि जैसा हम लोगों ने ओएमआर सीट जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड किया है, सेम वैसा ही ओएमआर सीट आपको आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो आपको जाना है वेबसाइट पे, उसको डाउनलोड करना है और उसमें से जो भी आपका पेपर होगा आपको उसके अकॉर्डिंग प्रैक्टिस कर लेनी है, ताकि बाद में कोई ये ना कहे कि हमें पता ही नहीं था ओएमआर सीट को कैसे फिल करना है। तो मैं आपको बताऊंगी, साथ में जो ओएमआर सीट है वो मैं डाउनलोड करके अपने Telegram चैनल पे भेज दूंगी ताकि आपको आसानी हो, आप उसको डाउनलोड करके एक से दो बार पेंसिल से फिल कर लीजिएगा। तो इस वीडियो में खास तौर पे मैं बताने वाली हूँ कि ऐसी कौन सी गलती है जिसके वजह से लोगों के ओएमआर सीट साइन ही नहीं होते हैं। इवन क्वेश्चंस पूरे सही हैं बट बाद में जो है वहाँ पर कुछ उनके नंबर ही नहीं आते, वो एग्जाम से बाहर हो जाते हैं। ऐसी बहुत सारी गलतियाँ लोग करते हैं। वीडियो में बने रहना और जब तक आपका एग्जाम नहीं होता है ना, आप इस चैनल के साथ जुड़े रहिए, क्योंकि हर एक अपडेट के साथ आपको ऑथेंटिक और सही इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया जाएगा। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि इससे मोटिवेशन मिलता है और आप सभी के लिए और भी ऐसे ही इन्फॉर्मेशन जो है हम लेकर आते रहेंगे। ठीक है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए ये रहा आपका ओएमआर सीट और आप यहाँ पर देख सकते हो ये bpsc Bihar public service commission का है। और यहाँ पर देखिए name of the candidate in block letters में लिखना है, मतलब कैपिटल में लिखना है। ये प्राथमिक का मुख्य पेपर है जो कि जीएस का होना है, यहीं से आपका सिलेक्शन होगा। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपको ओएमआर सीट को कैसे फिल करना है, कैसे आपको प्रैक्टिस करनी है घर पर ही, ताकि एग्जाम में आपसे कोई भी गलती ना हो। क्योंकि आप जानते हैं कि अगर आपने इसमें कुछ भी गलत भर दिया ना, तो भले से आपके नीचे के सारे क्वेश्चन सही हो, कोई मतलब नहीं है, कॉपी में आपका कुछ नहीं आएगा, कुछ नंबर नहीं आएगा, ठीक है, ब्लैंक रहेगा। क्योंकि जब रोल नंबर ही गलत भर दिया है तो किसके रोल नंबर से आपका नंबर दिखाएंगे, तो इस बात का ध्यान रखना है। चलो स्टार्ट करते हैं एक एक करके। ध्यान से पहले ये वीडियो को बिना स्किप किए देखो ताकि आपको समझ में आ जाए। यहाँ पर देखिए रोल नंबर है, तो एक मैं आपको दिखाती हूँ आपको रोल नंबर कैसे फिल करना है। इसको थोड़ा सा जूम करती हूँ, देखिए जैसे कि वन है आपका, टू है, ऐसे एक रैंडम नंबर ले रहे हैं, वन टू थ्री फोर। अब देखो इसमें गलती क्या करते हैं, मैं आपको एक चीज़ बता रही हूँ, ध्यान रखना। क्या होता है ना, कई बार ये यहाँ पर आप कर लोगे, वहाँ पे ना एक तो प्रेशर होता है। अब वन है ना, तो कई बार हम यहाँ का वन ना करके, जैसे कि वन है पहली लाइन तो हो जाती है, लास्ट में ये जो टू आपको दिख रहा है ना, ये वाला टू ना करके हम इधर का टू कर देते हैं। तो ये गलती नहीं करना है, मैं आपको बता रही हूँ उसका तरीका। सबसे पहले, पहले क्या करो ना, गोला भरने से पहले, क्योंकि गोला भरने के बाद से कुछ नहीं होता है, आप हल्का सा डॉट ऐसे दे दिया करो। जैसे कि वन है ना, तो वन के नीचे हल्का सा डॉट ऐसे, ठीक है, हल्का सा, अभी तो मैं पेन चला दी हूँ पूरा, हल्का सा डॉट दे दीजिए। टू है तो टू के नीचे हल्का सा डॉट, थ्री है तो थ्री के नीचे, ऐसे एकदम एक बिंदी जो नहीं होती है, ऐसे ऐसे बिंदी हल्की सी, ठीक है। फिर वन हल्का सा बिंदी दे दो, फिर यहाँ पे टू पे हल्का सा, फिर यहाँ पे थ्री और यहाँ पे फोर, एकदम हल्का सा डॉट, क्योंकि अगर आपने एक डॉट दिया है ना तो उससे कुछ दिक्कत नहीं होती है। मान लीजिए आपने कोई एक डॉट दिया वो गलत हो गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, बट अगर आपने पूरा गोला ही भर दिया है तो वो दिक्कत करेगा, ठीक है। इसके लिए मोटे निब वाला पेन आता है, उसी से बबल्स बनाना है, वो मैं आपको बता दूंगी। तो आप क्या करो, आपने हल्का हल्का डॉट किया है तो अब आपके लिए आसानी हो जाएगी, क्योंकि आपने बहुत सोच समझ के डॉट किया है। तो बस इसको ऐसे भर दीजिए, जैसे वन मैंने पूरा भर दिया है, आप अभी तो मैं इस पे कर रही हूँ ना स्क्रीन पे, तो इसलिए ऐसे हो जा रहा है। तो ऐसे पूरा गोला भरना है ध्यान से कि सीरियल वाइज में ही आपको होना चाहिए, ठीक है ना। बस ऐसे करके आपको गोला भर देना है। तो ये आसान है, आप एक बार प्रैक्टिस कर लेना। यहाँ पर आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वहाँ पे अपना डेट लिखिए, मंथ लिखिए, ईयर लिखिए, ठीक है। मान लीजिए बारह है, आठ है, ठीक है, नाइनटीन नाइन्टी सिक्स है, ऐसे, ओके, ये हो गया। फिर इसमें से आपको प्रश्न पुस्तिका श्रृंखला में से ये बुकलेट सीरीज है, आपको जो बुकलेट मिलेगी वहां पे ऐसे लिखा होता है, बुकलेट के ऊपर लिखा रहेगा ए बी सी डी। अब किसी को ए मिल गया, किसी को बी, किसी को सी, किसी को डी। तो ये एक मैं दिखा रही हूँ भर के, बाकी तो सब आपको ऐसे ही करना है। तो मान लीजिए मेरी बुकलेट ए है, तो मैं क्या करूँगी, यहाँ इस ए वाले को ऐसे फिल कर दूंगी। इसको ध्यान से करना क्योंकि जो बुकलेट रहेगा उसी के हिसाब से नंबर आपको मिलेगा। इसीलिए कह रही हूँ ऑफलाइन एग्जाम इतना भी आपको वो नहीं, इसको बहुत बारीकी से समझ के करना है। बस इतना आपका फिल हो गया, उसके बाद से आप क्वेश्चन कीजिए। अच्छा, इसमें मैं एक चीज़ बताना चाहूँगी, देखिए यहाँ पर सबसे ज़्यादा गलती करते हैं लोग। एक सौ बीस नंबर है यहाँ पर, तो नीचे आपका हिंदी में साइन और इंग्लिश में साइन होगा, ठीक है। यहाँ पर आपका इनविजिलेटर का साइन होगा। ये एक सौ बीस नंबर का पेपर है और ऑप्शंस आप देखिए कितने हैं, ये देखिए पांच ऑप्शंस हैं, मतलब 0.5 नंबर आपके डिडक्ट हो जाएंगे। जैसे कि आपका मान लीजिए आपने 10 क्वेश्चन सही किए, 10 यहाँ पर देखिए, जैसे कि मान लीजिए आपने 10 क्वेश्चन सही कर दिया, सही किया है आपको लग रहा है, बट उसमें से एक क्वेश्चन आपका गलत हो गया, तो फिर 0.5 आपका जो है डिडक्शन हो जाएगा, ओके, क्योंकि पाँच है ना, one two three four five, five option है इसलिए, ओके। अब इसको कैसे करना, बहुत से लोग क्या करते हैं ना, मैंने देखा है कि एग्जाम में वो पूरा 120 नंबर या 150 पूरा पहले कर लेंगे, क्वेश्चन करने के बाद से इत्मीनान से बैठेंगे गोला भरने। ये गलती मत करना। कई बार ऐसा होगा कि समय नहीं रहेगा, फिर समय इतनी तेजी से जाएगा ना कि आपको लगेगा कि अरे मेरे तो पूरे गोले ही नहीं भर पाएंगे। उस चक्कर में आप यहाँ से किया और फिर धीरे धीरे पूरी सीरीज ऐसे ऐसे बिगड़ जाएगी, क्योंकि आपने मान लो जो 25 आप भूल गए और आप 25 मान के सारा आंसर आप ऐसे गोला भरते गए तो आपके सारे आंसर जीरो। सबसे बेस्ट तरीका वो सुनिए, दो तरीका होता है, या तो आप जैसे जैसे क्वेश्चन करते जा रहे हैं तुरंत उस गोले को भरते जाओ, या तो आप कम से कम 10 क्वेश्चन सॉल्व कर लो और पहले जैसे आपने 10 क्वेश्चन सॉल्व किया उसके बाद से तुरंत एक एक गोला भर के खत्म करो। फिर आप 10 क्वेश्चन का सेट कर रहे हैं, फिर आप गोला भर रहे हैं, फिर आप 10 सेट का कर रहे हैं, फिर ऐसे करो। ये नहीं कि एक ही बार पहले पूरा क्वेश्चन सॉल्व करके गोला भर रहे हैं, ये गलती मत करना। अब जैसे कि मान लो मेरा इसमें सही है, मैं आपको बता रही हूँ गलती कैसे होती है। क्या होता है कि मान लो मुझे लग रहा है कि मेरा इसमें बी होगा, तो मैंने ऐसे यहाँ पे देखिए मैंने ऐसे बी भर दिया, फिर जल्दी जल्दी भर रहे हैं, फिर दूसरे में मेरा सी होगा, मैंने इसको भर दिया। उसके बाद से मैं तीसरा वाला मैं लाइन ही भूल गई और मुझे पता है कि तीसरा का सी होगा, तो तीसरा का सी ना भर के मैंने चौथे का सी भर दिया। फिर ये धीरे धीरे सीरीज पूरी गलत हो गई। क्यों? क्योंकि मैं एक लाइन भूल गई। यही गलती होती है। कई बार क्या होता है ना, वहां पे एग्जाम में जल्दीबाजी में हम एक ही लाइन में दो गोला भर देते हैं, ऐसे भी सीरीज बिगड़ता है। इसीलिए सबसे अच्छा तरीका क्या होता है कि एक आंसर किया तुरंत गोला भर दो। इससे क्या होगा ना कि आपकी पूरी सीरीज नहीं बिगड़ेगी। मान लीजिए आपने दूसरा का गलती से सी भर दिया, तो फिर आप सोचोगे अरे दूसरे का तो बी होना चाहिए था, चलो कोई बात नहीं, एक ही तो गलत हुआ है ना, तो इससे सीरीज पूरा बिगड़ता नहीं है। ये तरीका होता है एक एक करना, ठीक है। ये ओएमआर सीट आप प्लीज़ अपने घर पे प्रैक्टिस जरूर करना। ये आपका जीएस वाला है और नीचे का दिखा देती हूँ, सभी सेम है, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। ये जिसका सामान्य अध्ययन और सामाजिक विज्ञान जो आपको पता है माध्यमिक वाले हैं, सेम वैसे ही आपको रोल नंबर, जन्म तिथि, अपना इसमें बुकलेट सीरीज और इसमें से आपने जो भी अपना सब्जेक्ट चुना होगा उसको आपको सिंपल सा गोला भर देना है, बस, और कुछ नहीं करना है। सब में इन लोगों ने 5 ऑप्शंस रखा है, यहाँ पर ध्यान दी-, ध्यान दीजिए। ये पार्ट 1 है, ये पार्ट 2 है, जिसने भी जो सेलेक्ट किया होगा, ठीक है। यहाँ पर आपको साइन करना है और इसमें 40 क्वेश्चन। फिर ये देखिए, ये आपका है क्वालिफाइंग, जो कि सभी के लिए सेम होगा, प्राथमिक के लिए भी। यहाँ पर वही आपको जैसे मैंने सिखाया था, roll number, date, booklet series, और आपने इसमें से मान लीजिए मैंने हिंदी लिया है तो मैं हिंदी भर दूंगी, मैंने उर्दू लिया है तो उर्दू भर दूंगी, तीनों में से जो आपने लिया हो। सेम वैसे ही आपको इसमें कितने मिलेंगे, 100 क्वेश्चन आप देख सकते हो। और इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो इसमें भी आपको जैसे जो लगता है उसको आप गोला बना दो, ठीक है। चलिए और भी दिखा देती हूँ। और ये आपका है माध्यमिक का ही है, ये आपका माध्यमिक मेन पेपर है, इसमें roll number, date of birthday, booklet series और इसमें से जो आपने सब्जेक्ट चूज किया होगा उसको फिल करना है। तो एक बार इस सब आप सभी इसको अपने घर पे प्रैक्टिस जरूर करें। ये उच्चतर माध्यमिक का है, आप देख सकते हो जो सब्जेक्ट है सब सारा इन लोगों ने ओएमआर सीट सेम रखा है। आप देखिए ना, सब में 5 ऑप्शंस हैं, A B C D E. तो प्राथमिक वाला भी मैंने दिखा दिया, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक सभी का आ चुका है। और ये आपका जीएस का है प्राथमिक का, और जो नीचे मैंने दिखाया था ये रहा लैंग्वेज का, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आया होगा। और जिस तरीके से मैंने बताया है उस तरीके से फॉर्म भरोगे, इसको भरोगे तो कभी गलती नहीं होगी। हल्का हल्का डॉट दे दे के भरो, ठीक है। ये नहीं कि पूरा ही भरने के बाद से ऐसे भर दिया, अब पता चला अरे मेरा तो सी है, तो फिर कुछ नहीं हो सकता है, आपका पेपर खत्म, स्टार्ट होने से पहले ही। और ऐसा हुआ है बहुत सारे एग्जाम्स में बच्चे पूरा सही करके आते हैं, बाद में पता चलता है कि उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, क्योंकि उन लोगों ने बहुत ताबड़तोड़ जो है यहीं पे जल्दी जल्दी कर दिया और रोल नंबर ही गलत भर दिया, डेट ऑफ बर्थडे ही, ये बुकलेट ही गलत भर दिए, तो नीचे कोई फ़ायदा ही नहीं है। ओके, मैंने अपनी तरीके से आपको समझाने की कोशिश की, एक बार मैं आपको इसको बोर्ड पे भी अच्छे से समझा दूंगी और ये पीडीएफ आपको मेरे Telegram में मिल जाएगा। चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.